नमस्कार, स्वागत करते हैं आज की बड़ी और मुख्य समाचार के इस वीडियो में। देश और दुनिया की तमाम बड़ी और महत्वपूर्ण काम की खबरों को लेकर आपके बीच एक बार फिर से हाजिर हो चले हैं। दरअसल तेज प्रताप यादव ने एक बड़ा बयान दिया है और कहा है कि विशेष राज्य का दर्जा नीतीश कुमार के मांग ही नहीं है, वह लालू प्रसाद यादव की भी एक मांग है और लंबे समय से लालू प्रसाद यादव ने भी विशेष राज्य का मांग किया है, लेकिन मुख्यमंत्री की अगर बातों को जी हाँ केंद्र सरकार नहीं मानती तो साथ छोड़ देना चाहिए। कन्हैया कुमार ने आज कांग्रेस का दामन थाम लिया और पुराने पार्टी के दफ्तर से एसी को निकालने को लेकर के भी बड़ी खबर निकलकर सामने आई। कन्हैया कुमार द्वारा बताया गया कि दफ्तर के अंदर अपने पैसों से एसी लगाया गया था। बड़ी ही दिलचस्प खबर है, आपको बताएँगे विस्तार से महज पांच मिनट के अंदर पूरी खबर। राहुल गांधी को लेकर इस वक्त की बेहद बड़ी खबर आपको बता देते हैं। जी हां, आपको बता दें कि अब कांग्रेस को एक जबरदस्त झटका लगा है। कैप्टन ने अमित शाह से मुलाकात किया है और कैप्टन के मुलाकात के बाद में अब पंजाब का सियासत गर्म होने लगा है। अमेरिका दौरा करके लौटने के बाद में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के द्वारा लगातार उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर चर्चाएं की जा रही हैं और उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर हर एक संभव भारतीय जनता पार्टी इस चुनाव को अपने हाथों से जाने देना नहीं चाहती। जीत हासिल करने के लिए हर एक प्रयास किया जा रहा है। माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा इस वक्त की बेहद बड़ी खबर निकलकर सामने आ गई है। माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी द्वारा अब जेडीयू और बीजेपी के अंदर चल रहे टूट भांग के रिश्ते को लेकर और बात ना मानने और मानने वाली इस चीजों को लेकर लगातार बड़ी और महत्वपूर्ण खबरें निकलकर सामने आ रही है। बताएँगे विस्तार से पांच मिनट के अंदर। दुर्गा पूजा को लेकर बंगाल सज गया। जी हां, दुर्गा पूजा को लेकर के बंगाल पूरी तरीके से सज गया है। बंगाल में श्रद्धालुओं को जाने को लेकर जी हां लगातार चर्चाएं सामने आ रही हैं। हालांकि दुर्गा मंदिरों और पंडालों के सिलसिलेवार तरीके और कोरोना प्रोटोकॉल का नियमों का पालन करना अति आवश्यक होगा। बड़ी खबर निकल कर आ रही है इस वक्त की। रेल सेवा और सर्विसों पर एक बार फिर से सवाल खड़ा हुआ है। आम जनता ने पूछा, आज कोरोना के प्रकोप कम होने पर भी सरकारी स्पेशल ट्रेनें क्यों चला रही, क्यों लोगों के जेब काटे जा रहे हैं। ईवीएम मशीनों को लेकर बड़ी खबर, बिहार के पंचायत चुनावों को लेकर आने वाली इस बड़ी खबर के बारे में जान लीजिए। दर्शकों आपको बता दें कि राज्य निर्वाचन विभाग ने तीसरे चरण के चुनाव को लेकर अब तमाम प्रकार से आवंटित कर दिया है और चीजों को, जी हां आपको बता दें कि जैसे कि वोटर लिस्ट समेत तमाम चीजों को सूचना जारी कर दी।
अरविंद केजरीवाल उत्तराखंड समेत उत्तर प्रदेश और पंजाब के सियासत के अंदर अपनी पार्टी की जीत के लिए हर एक संभव प्रयास कर रहे हैं और लगातार इस बात को लेकर के उनके द्वारा प्रयास किया जा रहा है कि युवाओं को जोड़ा जाए। इसीलिए युवाओं की नौकरी और लोगों को फ्री मुफ्त बिजली देने की बात को कहकर लुभाने का प्रयास। वीआईपी पार्टी के प्रमुख ने साफ कहा कि पांच करोड़ रुपए वीआईपी पार्टी आपको अपने फंड से देगी और वीआईपी पार्टी के इस फंड से दिए जाने वाले पैसे से जातीय जनगणना राज्य सरकार अपने स्तर पर कराए। राज्य सरकार अपने स्तर पर जातीय जनगणना को कराने को लेकर बात कहा। बेहद बड़ी खबर है विस्तार से। बड़ी खबर निकल कर आ रही है इस वक्त की बिजली विभाग को लेकर। दरअसल आपको बता दें कि बिजली विभाग को लेकर के बेहद बड़ी खबर निकल कर सामने आ गई है। बिहार समेत तमाम राज्यों में बिजली के महंगाई को लेकर अब सरकार ने अपील किया है। सरकार ने कहा है कि बिजली के दरों को कम किया जाए। केंद्र सरकार से तमाम राज्यों ने यह अपील किया। मौसम विभाग ने लोगों को अलर्ट किया और मौसम विभाग ने बंगाल में तेज हवाओं के साथ जोरदार बारिश होने का भी प्रकोप जारी किया और साथ ही साथ इसको लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है, जिसको देखते हुए मौसम विभाग की ओर से यह साफ तौर पर अलर्ट जारी किया गया और लोगों को सतर्क रहने को लेकर कहा गया है। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। सभी खबरों को एक एक कर विस्तार से बताएंगे। उससे पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक अवश्य कर दीजिएगा, शेयर नहीं किया तो शेयर भी जरूर कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही बड़ी और महत्वपूर्ण काम की खबरें रोजाना मिलती रहे। चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी और मुख्य समाचार की ओर से। दरअसल आपको बता दें कि राजद से अपने आप को अलग कर लेने वाले तेज प्रताप यादव पिता के लिए हमेशा से लड़ जाते हैं। उन्होंने विशेष राज को दर्जे को लेकर मुख्यमंत्री से सवाल पूछा, मीडिया से सवाल पूछा, मीडिया ने सवाल पूछा तेज प्रताप यादव से कि विशेष राज के दर्जे को लेकर उनका क्या कुछ कहना है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार जी ने इसका मांग किया है, लेकिन इस बात को नकारा नहीं जा सकता जब लालू प्रसाद यादव ने भी इस बात का मांग किया था कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए, लेकिन आज भी बिहार में अगर विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला है तो केंद्र सरकार और राज्य सरकार की लापरवाही है। राज्य सरकार को दबाव देना चाहिए कि केंद्र सरकार विशेष राज्य का दर्जा बिहार को दे, ताकि विशेष राज्य के दर्जे मिलने के बाद में बिहार की स्थितियां सुधर सके, बिहार में रोजगार बढ़ सके, बिहार में युवाओं को रोजगार मिले, बिहार के युवा आगे तरक्की करें, बिहार आगे तरक्की करे। इसको लेकर प्रयास करने की आज भी जरूरत है और इसको लेकर जितना ज़्यादा प्रयास किया जा रहा है उतना ही ज़्यादा प्रयास अब लगातार प्रयास किया जा रहा है तेज प्रताप यादव की ओर से कि अपनी पार्टी जो कि छात्र जनशक्ति परिषद है इसको भी कैसे मजबूत किया जा सके और इस पार्टी को मजबूत करने के लिए जी हाँ लगातार प्रयास कर रहे हैं तेज प्रताप यादव।
अखिलेश यादव ने अब तीखा और बड़ा हमला मोदी सरकार पर बोला है। मोदी सरकार पर हमला बोलते हुए अब उन्होंने साफ साफ शब्दों में सवाल पूछा है। साढ़े चार साल के कार्ड और अपने बजट को पेश करने वाले मुख्यमंत्री इस बात को क्यों नहीं बताते कि उनके द्वारा आज खेतों को चरने वाले सांड तमाम चीज़ों पर व्यवस्थाओं को क्यों नहीं सुधारा गया। और इस पर उन्होंने सवाल पूछा कि आज जहां किसान परेशान हैं, जहां युवा परेशान हैं, जहां नौकरियां नहीं मिल पा रही है, इसमें बड़ी समस्या किसकी है? नौकरियां अगर नहीं मिल पा रही है तो यह किसके कारण नहीं मिल पा रही है? और इस पर बड़ा विचार करने की जरूरत होगी। इसको लेकर लगातार प्रयास किया जा रहा है। अब उत्तर प्रदेश की सियासत गर्म होती जा रही है। उत्तर प्रदेश के सियासत में योगी आदित्यनाथ अपने कार्यकाल को गिनाकर और कार्यों को गिनाकर यह चाहते हैं कि दोबारा से वो काबिज हो, लेकिन अखिलेश यादव 400 सीटों को पार और मुलायम सिंह यादव और साथ ही साथ शिवपाल यादव को साथ लाकर अपनी पार्टी को और ज़्यादा मजबूत करते हुए नजर आ रहे हैं। जिसके बाद में यह कह पाना कि उत्तर प्रदेश में एक पार्टी की बहुमत हो रही है, यह थोड़ा सा मुश्किल होता जा रहा है। उत्तर प्रदेश के चुनाव के अंदर काफ़ी कुछ इस बार अलग और यूनिक देखने को मिलेगा, जहां सपा लगातार प्रयास कर रहा है 400 सीटों को, वहीं बीएसपी इस बात को प्रयास कर रहा है कि बहुजन समाजवादी और तमाम ब्राह्मण वोटर्स को साथ लाया जाए और 2007 के आंकड़े को दोहराया जाए और दोहराकर अपनी पार्टी की सरकार कायम कर ली जाए। इस बात का लगातार बड़ा और मुख्य रूप से प्रयास किया जा रहा है, लेकिन इस प्रयास का कितना कुछ खास असर पड़ पाएगा ये तो चुनाव में ही मालूम चल सकेगा। लेकिन आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा क्योंकि हम आपको इसके बारे में विस्तार बताते रहेंगे। उत्तर प्रदेश के चुनाव से जुड़ी सभी खबरें आपको विस्तार से बताते रहेंगे। बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर। बड़ी खबर कन्हैया कुमार को लेकर आ रही है। कन्हैया कुमार ने अब अपनी पार्टी को और कांग्रेस को एक मजबूत करने का बिहार में अब काम करना शुरू कर दिया है। दरअसल आज बड़ी दिलचस्प खबर आई जब कन्हैया कुमार की ओर से जहां कांग्रेस में ज्वाइन किया गया, वहीं सीपीआईएम के ऑफिस, जी हां आपको बता दें कि सीपीआईएम के ऑफिस से आज कन्हैया कुमार ने अपना एसी निकलवा लिया। एसी निकलवाने के बाद में सीपीआईएम के कई नेताओं ने कहा कि ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि यह एसी उनके तरफ से ही लगवाया गया था। और उसके बाद में इस एसी की खबर जब से निकल कर सामने आई तो कुछ लोगों ने यह साफ तौर पे कहा कि एक ईमानदार नेता आज से ही आ, तमाम प्रकार से कांग्रेस के लिए काम करना शुरू कर दिया। अब कांग्रेस इस बात को बखूबी समझती है कि अगर युवाओं को चेहरा नहीं बनाया गया, अगर युवा को चेहरा आ, सामने प्रस्तुत नहीं किया गया तो हमारे अस्तित्व को मिट, मिटते हुए हम खुद ही देख पाएंगे। तो अब इस अस्तित्व को बनाने के लिए, इस अस्तित्व को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए, जो कि पहले का एक जो कांग्रेस है वो शायद आज नहीं झलक पा रहा है। जब केंद्र में कांग्रेस का राज था, बिहार में कांग्रेस का राज था, झारखंड में कांग्रेस का राज था, उत्तर प्रदेश और समेत देश के तमाम राज्यों में कांग्रेस का राज था वो आज नहीं झलक पा रहा, जिसको देखते हुए कन्हैया कुमार को अब बिहार की मिट्टी जमीनें कांग्रेस को वापस लेनी है और कन्हैया कुमार को अपने में सिमट लिया। अब कन्हैया कुमार ने हार्दिक पटेल समेत तमाम युवा नेता के बीच में आज, जी हाँ आपको बता दें कि महागठबंधन समेत ऐसे कह सकते हैं कि अब बिहार में तेजस्वी यादव के हाथों को मजबूत करते हुए नजर आ सकते हैं। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि कन्हैया कुमार और तेजस्वी यादव के एक साथ आने से एक बड़ा असर पड़ेगा बिहार पर और बिहार की जनता पर, तो इस वीडियो को अप्लाई कर अपना समर्थन दर्ज करना बिल्कुल भी ना भूले। चलिए बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की ओर। बड़ी खबर निकल कर आ रही है बिहार के पंचायत चुनाव को लेकर। बिहार पंचायत चुनाव अहम और महत्वपूर्ण अब होने लगा है। बिहार के पंचायत चुनाव में ईवीएम मशीनों का इस्तेमाल किया जा रहा है। बायोमेट्रिक सिस्टम से अपने आप को सत्यापित किया जा रहा है। बायोमेट्रिक सिस्टम से अपने आप को सत्यापित किए जाने के बाद में दूसरों के मतों को प्रयोग करने वाले लोगों पर सख्ती के साथ कार्रवाई भी की जा रही है। लेकिन इतना ही नहीं, आपको बताते हैं कि अब ग्राम पंचायत की सरकार को बनाने की इस कवायद के अंदर सरकार ने अपनी बड़ा पेशकश कर दिया है। कहा है कि किसी भी प्रत्याशी को यह साफ साफ चेतावनी होगी किसी धर्म, किसी व्यक्ति और किसी जाति को अगर ठेस पहुंचाते हुए प्रचार प्रसार किया जाता है या सरकारी संस्थानों पर प्रचार का प्रयोग किया जाता है, उस पर सख्ती के साथ कार्रवाई किया जाएगा। पहले और दूसरे चरण के मतदान को लेकर चर्चाएं हो रही हैं कहीं ना कहीं, और तीसरे चरण के मतदान के लिए अब चुनाव आयोग ने अपना सूचना और समेत चुनाव चिन्हों को जारी कर दिया है। बड़ी खबर है जो हमने आपको विस्तार से बताया। बढ़ते हैं अगली बड़ी और मुख्य समाचार की। बड़ी खबर निकल कर आ रही है इस वक्त नीतीश कुमार की ओर से। नीतीश कुमार ने अब विशेष राज का दर्जा हो या फिर नीतीश कुमार की वो जातीय जनगणना का मुद्दा हो, इन तमाम मुद्दों पर सरकार लगातार प्रयास तो कर रही है कि हर एक संभव अपना अस्तित्व, अपनी बातों को बीजेपी से मनवाया जा सके, लेकिन बीजेपी भी इन चीज़ों से उलट चल रही है। बीजेपी का साफ कुछ असर देखा ही नहीं जा पा रहा। अब बीजेपी ने जेडीयू की बात मानना और जेडीयू के तरफ जाना कहीं ना कहीं एक तरफ से छोड़ने लगी। अब जेडीयू ने भी इस पर अपना कड़ा रुख अपनाता अपनाते हुए और तमाम नेताओं के रुख अपनाते हुए अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या विचारधाराओं से समझौता नीतीश कुमार का होगा या फिर नीतीश कुमार जातीय जनगणना मुद्दा हो या फिर डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद पर लगे आरोप के अपने सगे संबंधियों को वो मदद कर रहे हैं, इस पर उनका क्या कुछ विचार रहता है? क्योंकि डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव पर भी यह आरोप लगा था जब महागठबंधन को नीतीश कुमार ने छोड़ दिया था और महागठबंधन को छोड़ने के बाद में नीतीश कुमार फिर से एनडीए का हिस्सा बन गए थे और मुख्यमंत्री बन गए थे, लेकिन इस बार बड़े भाई की भूमिका में बीजेपी है।
अगली बड़ी खबर की ओर, बिहार समेत तमाम हिंदुस्तान के कोने कोने में अगर आपने भी अप्लाई किया है प्रधानमंत्री आवास, तो प्रधानमंत्री आवास को लेकर बेहद बड़ी खबर है। प्रधानमंत्री आवास अब सभी को मिलने जा रहा है। प्रधानमंत्री आवास को लेकर बड़ी खबर निकल कर आ रही है। तमाम लोगों को आवंटित किया गया है और इन सभी लोगों के खातों में इसके पैसे डाले जा रहे हैं। हालांकि प्रधानमंत्री आवास के पैसे को बढ़ाए जाने को लेकर के भी मांग तेज कर दिया गया है। आज से इतना ही, हमारे साथ बने रहेगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम। प्यार से बोलिए भारत माता की जय लिखना ना भूलें। जय।